नमस्कार, आप देख रहे हैं Live UPNews24, मैं शिव द्विवेदी। अब आज हम बैठे हुए हैं श्री ramleela कमेटी ऐशबाग लखनऊ में। Uttar Pradesh की राजधानी लखनऊ में एक ऐसा अद्भुत ramleela जो आपको अगल-बगल भी नहीं दिखाई पड़ेगा। अगर आप इस ramleela में आते हैं तो उसका जो विजुअलाइजेशन है, जो उसका पिक्चराइजेशन है, स्क्रीन प्ले है, उसको देख के कहीं ऐसा आपको नहीं लगेगा कि आप रामानंद सागर की रामायण नहीं देख रहे हैं, बल्कि उससे भी अच्छा इसको देख करके हर आदमी का मन बिल्कुल प्रफुल्लित हो जाता है। आज हम उसी ramleela कमेटी के अध्यक्ष श्री हरीशचंद्र अग्रवाल जी से बातचीत करेंगे और जानेंगे कि आखिर इस ramleela कमेटी का इतिहास क्या है, इस ये क्यों इतना महत्वपूर्ण है और इतना अच्छा पिक्चराइजेशन कैसे करते हैं आप। बहुत बहुत स्वागत है आपका श्री हरीशचंद्र अग्रवाल जी।
धन्यवाद जी।
पहला प्रश्न तो यह है कि ये ramleela आप कब से करा रहे हैं?
देखिए, मैं तो ramleela का बचपन से ही ramleela से जुड़ा रहा हूँ, लेकिन मैं अध्यक्ष इसका 2007 में बना था, तब से मैं इसकी व्यवस्था देख रहा हूँ। लेकिन यहाँ पर ramleela 16वीं शताब्दी के पूर्व से होती चली आ रही है। संत गोस्वामी तुलसीदास जी ने जब रामायण लिख ली, उसके बाद जब वो ram कथा कस्बों कस्बों गांव-गांव जाके कहते थे, उसी क्रम में कभी यहाँ पर आकर के 400 वर्ष पहले इसी स्थान पर वो प्रवास किया 4 महीने उन्होंने चौमासे में। तो उस समय पर ram कथा कहते कहते उनके दिमाग में ये विचार आया होगा कि ram कथा को अभिनय के माध्यम से कहा जाए तो हमारा ram जी का संदेश और अच्छी तरीके से समाज को जा पाएगा। तब से ये परंपरा बनी हुई है। अयोध्या के साधु संत यहाँ पर आते थे और ramleela का मंचन उस समय की व्यवस्थाओं के अनुसार करते थे। अठारह सौ सत्तावन में जब गदर हुई तो अयोध्या के साधु संतों को अंग्रेज़ों ने परेशान बहुत किया, तो वो लोग यहाँ से जाने लगे। तब से यहाँ के प्रतिष्ठित समाज सेवियों ने ये व्यवस्था अपने हाथ में ली। तो अब इसको तो ये मानेंगे कि लखनऊ के जो नागरिक हैं, समाज के लोग हैं, वो अठारह सौ सत्तावन से यहाँ पर ramleela का मंचन कर रहे हैं और निरंतर इस परंपरा को टूटने नहीं दिया कभी। कोरोना काल में भी हमने यहाँ पर ramleela का आयोजन किया, ऑनलाइन उसका रिले किया और 10-5 लोगों के दर्शकों के बीच में ही ramleela का मंचन किया। हमने dashahra पर्व भी मनाया, ravan का पुतला भी जलाया और हमने यहाँ पर आतिशबाजी भी की कोरोना काल के समय पर भी। तो वो निरंतर परंपरा को हम अभी भी जीवित रखे हुए हैं और आशा करते हैं कि आने वाली पीढ़ी भी इस परंपरा को कायम रखेगी।
अच्छा, ये ramleela जो आप कराते हैं, ये लोगों से अलग जो और रामलीलाएं होती हैं उससे विशेष क्यों हो जाती है? उसमें क्या नया चीज़ आप लोग डालते हैं? फिलहाल हर बार कुछ नया देखने को मिलता है।
देखिए, वाल्मीकि जी ने ram जी की लीला का विषय में अपना ग्रंथ लिख दिया था। उसके बाद तुलसीदास जी ने उसको अवधी भाषा में लिखा। उस समय पर संस्कृत भाषा में वाल्मीकि जी ने लिखा था। उनका उद्देश्य था कि ram जी के किए हुए कार्यों को समाज के बीच में ले जाना चाहिए। उसी तरह तुलसीदास जी ने लिखा तो उन्होंने उस अवधी भाषा का प्रयोग किया। उस उनका उद्देश्य केवल ये था कि ram जी के कार्य, उनके आदर्श, उनकी मर्यादा समाज के बीच में जाए, जिससे समाज ram राज की स्थापना हो सके और समाज राममय हो सके। इसी क्रम में पहले लीला ram मैदान में हुआ करती थी, लेकिन धीरे धीरे करके वो विधा लुप्त होने लगी और लोग उससे दूर होने लगे। ramleela कमेटी ने 2007 में निर्णय लिया कि हम इस ramleela को आधुनिक उपकरणों से सुसज्जित करके और आधुनिक संसाधनों का उपयोग करके इसको इस तरह प्रस्तुत करें कि समाज के युवा वर्ग, बच्चे, महिलाओं सबको बढ़िया तरीके से प्रेरक प्रसंग हम उनके सामने प्रस्तुत कर सकें। तभी हम लोगों ने इसको आधुनिक उपकरणों से जोड़ा। इस वर्ष हमने एआई का उपयोग करने का प्रयास किया था, लेकिन इस बार हम सफल नहीं हो पाए। अगले वर्ष हम इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का भी उपयोग करेंगे, जिसके अंदर की जैसे विष्णु जी प्रकट हो गए, फिर एकदम से अंतर्ध्यान हो गए, मेघनाथ युद्ध कर रहा है, युद्ध करते करते गायब हो गया, तो इन चीज़ों का भी उपयोग करेंगे। ये खाली मनोरंजन की चीज़ नहीं है, ये जानने के लिए कि ram जी ने क्या किया, किस प्रकार ravan का वध किया और क्यों वध किया। ram जी के बारे में मैं एक बात और कहना चाहूँगा आपसे कि ram जी की पत्नी का, सीता जी का जब हरण हुआ था तो वो अपने ननिहाल के आसपास थे। वो चाहते तो आसपास के राजाओं का की सहायता ले लेते और आसपास के राजाओं की सहायता ले करके lanka पर आक्रमण कर देते, लेकिन उन्होंने समाज के निम्न वर्गों को जोड़ करके वानरों को सेना जुटा करके और उन्होंने उनका वध किया ravan का। उससे संदेश जाता है कि समाज में हर व्यक्ति उपयोगी होता है, उसका उपयोग करने वाला, नेतृत्व करने वाला व्यक्ति होना चाहिए। ram जी का ये गुण भी सामने आता है। बाली का वध उन्होंने किया, अगर वो चाहते तो बाली के बाली के माध्यम से ही सीता जी को खोज लेते, लेकिन बाली चूंकि अधर्मी था इसलिए उन्होंने उसका साथ ना लेकर के उनके भाई सुग्रीव का साथ लिया और सुग्रीव का साथ लेकर के उनकी सेना के साथ उन्होंने बाली का, ravan का वध किया। तो ये ramleela का ये मंचन खाली मनोरंजन नहीं है, समाज को संदेश देने के लिए है। अहंकार नहीं करना चाहिए। जीवन में हमेशा आपके पास कितनी भी शक्ति आ जाए लेकिन कभी भी अहंकार नहीं करना चाहिए। तुलसीदास जी ने एक चौपाई लिखी है कि क्षुद्र नदी जल भर इतराई, जस थोरे उदन खल बौराई। यानी सड़क की डाली जरा सा पानी आता है, सड़क पे लहराने लगती है और समुद्र अपने पानी के हिलोरे लेता रहता है, चाहे जितना निकाल लीजिए चाहे जितना उसमें डाल दीजिए। तो ये संदेश भी ramleela के माध्यम से समाज को देने का प्रयास करते हैं।
ये इस ramleela में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी आ चुके हैं और मुख्यमंत्री yogi adityanath और लगभग सभी मंत्री आते रहते हैं। जिस समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस ramleela में आए थे, उन्होंने जय श्री राम का उद्घोष किया था, उसके बाद राजनीतिक बवाल मच गया था, उस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, हमारी एक परंपरा है, बरसों से चली आ रही है। जब से देश आज़ाद हुआ है तब से हम राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राज्यपाल और मुख्यमंत्री इनको हमेशा आमंत्रित इस ramleela करती चली आई है। उसी क्रम में हमने प्रधानमंत्री को भी पत्र भेजा था, इसकी ऐतिहासिकता के बारे में उनको जानकारी दी थी, तो उन्होंने 2011 अक्टूबर 2016 को यहाँ आने का निर्णय लिया था। ramleela के मंच पर आने के बाद मोदी जी के मुंह से जय श्री राम का नारा उसके पहले कहीं नहीं निकला था। सिर्फ इस मंच पे आने के बाद यहाँ की ऐतिहासिकता को देखते हुए, यहाँ के प्रभाव को देखते हुए वो यहाँ पर आके जय श्री राम बोल गए। राजनीतिक व्यक्ति हर चीज़ की व्याख्या अपने हिसाब से करते रहते हैं, उस पर मैं कोई टिप्पणी नहीं करूँगा।
एक और प्रश्न, अभी आपने कहा कि Uttar Pradesh में आप राज्यपाल और मुख्यमंत्री जैसे बड़े गरिमावान पद के लोगों को आप बुलाते रहे और ramleela ऐसा भेदभाव नहीं करता है जैसी कि हमें जानकारी है, तो क्या कभी akhilesh yadav जी भी इस ramleela में आए?
अभी तक तो नहीं आए। मैंने मायावती जी को भी पत्र भेजा था और akhilesh yadav जी को भी पत्र भेजा था। उन्होंने उचित नहीं समझा होगा आना, ये उनका विषय है, ये मेरा विषय नहीं है। ये टिप्पणी मैं कैसे कर सकता हूँ इसके ऊपर। ram का मंच है, ram की लीला यहाँ होती है, जिसको अच्छा लगेगा वो यहाँ आएगा। जा पर कृपा ram के होई, ता पर कृपा करें सब कोई।
यानी हम ये कह सकते हैं कि निर्मल मन जन सो मोहि पावा, मोहि कपट छल छिद्र न भावा, तो जो कपटी हैं वो इस मंच पे नहीं आते हैं।
मैं इस पर कोई टिप्पणी नहीं करूँगा।
क्या ramleela में जो आपके जो कलाकार हैं और इतनी अच्छी ramleela होती है, क्या बाहर के लोग भी इस ramleela में बाहर के कलाकार भी आते हैं?
हाँ, बाहर के बहुत से कलाकार हैं हमारे मंच के ऊपर। कई कलाकार हैं जो बेंगलोर में और हैदराबाद में आ, सर्विस करते हैं और वो लोग ramleela करने के लिए वहाँ अपनी सर्विस पंद्रह दिन के लिए छोड़ करके यहाँ इसमें भाग लेते हैं। कुछ कलकत्ते के कलाकार हैं, कुछ लखनऊ के कलाकार हैं। लगभग साढ़े तीन सौ कलाकार इस ramleela के मंचन से जुड़े रहते हैं, जो अपना अपना अभिनय निभा करके दिन के हिसाब से अपना अपना अभिनय निभा, अभिनय निभाते रहते हैं। और ये सारे लोग जब हमारी यात्रा निकलती है तो सारे कलाकार उस यात्रा में सम्मिलित होते हैं।
अच्छा, जैसे कि अभी ramleela जो पूरी आपकी चल रही है, इस ramleela में जो एक बड़ा मतलब सबसे हाईटेक चीज़ें आप लोग यूज कर, यूज़ करते हैं पूरी ramleela में, जैसे अभी आपने कहा आने वाले समय में आप एआई का भी उपयोग करेंगे और सारी चीज़ें, तो इन सब करने में एक बहुत बड़े अर्थ की आवश्यकता होती है, तो एक अंदाज़ा कितना आप लोग खर्च करते होंगे लगभग एक दिन में?
देखिए, इस विषय पर बताना तो मेरे लिए संभव इसलिए नहीं है कि बहुत से लोग अपने अपने स्तर पर सहयोग करते हैं और उसका भुगतान वो लोग भी करते हैं, तमाम जनता सहयोग करती है। खर्च के बारे में जानकारी देना मैं उचित नहीं समझता।
दूसरी चीज़, ramleela जब से आप करा रहे हैं, आप कब से इस कमेटी के अध्यक्ष हैं और क्या कभी आपको दिक्कतें आई कुछ सरकार की तरफ से?
सरकार की तरफ से दिक्कत कभी कोई नहीं हमारे सामने आई, शासन किसी का भी रहा हो, लेकिन ramleela के कार्यों में जो नगर निगम, बिजली विभाग, पुलिस प्रशासन हमारा पूरा सहयोग हमेशा करता चला आया है।
जी।
इसमें कभी दिक्कत हमको नहीं आई है। मंच पे आना ना आना का विषय जो है वो राजनीतिक दृष्टि से जिसको जो उचित लगेगा वो करेगा।
अच्छा, अभी आप चर्चा कर रहे थे कि आपके यहाँ एक रथ है, वो रथ डेढ़ सौ साल पुराना बता रहे हैं, कैसे इसको आपने सुरक्षित रखा है? ये एक बड़ी अद्भुत चीज़ है।
हम इसकी हर साल मरम्मत कराते हैं, हर साल इसको रिपेयर करा करके इसको रंग रोगन करते हैं और इसको जहाँ पर हम साल भर रखते हैं पूरा ढक करके पॉलीथीन से पैक करके सुरक्षित स्थान पर रखते हैं इसे। और वे पवित्र हमारा रथ है, उस स्थान को भी हम पवित्र बनाए रखते हैं, जिससे कभी रथ में कोई क्षय नहीं हुआ अभी तक। और लकड़ी भी इसके अंदर जो लगी हुई है वो मेरा ख्याल है कि डेढ़ सौ साल में क्या अभी दो सौ तीन सौ साल और नहीं ख़राब होगी। ये कौन सी लकड़ी है ये तो ईश्वर ही जाने।
जैसा कि श्री ram, ramleela महोत्सव जो आपका रामोत्सव होता है, और इसके अलावा भी आप चैती महोत्सव भी करते हैं चैत के महीने में, उस समय भी भगवान ram के प्रति समर्पित होकर के ये ramleela कमेटी काम करती रहती है। हमारा सिर्फ इतना प्रश्न है कि ये श्री ramleela कमेटी जो आपकी कार्यक्रम पूरे करती है, इस पूरे कार्यक्रम को करने में कभी एक कभी कोई मतलब पॉलिटिकल इंटरफेरेंस तो आपने बताया नहीं था इसमें, ये तो आपने क्लियर कर दिया, लेकिन क्या इसके अलावा भी ramleela कमेटी को कोई ऐसी कभी कोई दिक्कत आई जो आप हड़बड़ा गए हो, चूँकि आप मैनेजमेंट करते हैं, अचानक मान लीजिए ravan को तबीयत खराब हो गई या ram की तबीयत खराब हो गई, ऐसा कुछ हुआ क्या ऐसे पात्रों की? क्या ये भी कभी समस्या आई?
देखिए, ram जी का कोई कार्य बगैर व्यवधान के तो आज तक हुआ नहीं।
<laughs>
तो व्यवधान तो आते रहते हैं, लेकिन ram जी के साथ बजरंग बली भी हैं और बजरंग बली उस समस्या का निदान करते चले जाते हैं, इसलिए हमें कभी दिक्कत ऐसी महसूस नहीं हुई।
जी। जी। मतलब समस्याओं के साथ समाधान तुरंत मिलता गया आपको।
ram जी के साथ जब बजरंग बली हैं तो बजरंग बली समाधान के देवता हैं, वो समस्याओं का निवारण करते रहते हैं और हमारे ऊपर भी उनका आशीर्वाद बना रहता है, ramleela कमेटी पे उनका आशीर्वाद बना रहता है। ramleela के मंचन में भी वो यहाँ विराजते हैं आकर के। एम आपके प्रश्न के जवाब में मैं आपको बताऊं कि हम ramleela का जब शुभारंभ करते हैं तो पहले दिन हम देवी कलश की स्थापना करते हैं, तो शक्ति की पूजा करते हैं। रोज़ यहाँ पर दुर्गा सप्तशती का पाठ होता है। उसके बाद हम गणेश पूजन करते हैं। गणेश पूजन करने के बाद हम मंच के ऊपर सुंदरकांड का पाठ करते हैं और सुंदरकांड का पाठ करने के बाद देवताओं की स्तुति करते हैं, जो करीब आधे घंटे करीब देवताओं की स्तुति ऑडियो के माध्यम से उस पर होती है। उसके बाद मंच का शुभारंभ करते हैं। तो कभी इस तरीके की चीज़ों में जब हम इतने भाव से, इतने संकल्प के साथ और इतनी व्यवस्थाओं के साथ काम करते हैं और राम जी और बजरंगबली का हमारे ऊपर आशीर्वाद कमेटी पर है, तो व्यवधान आएंगे, समस्याओं का समाधान भी वही निकालेंगे, कोई दिक्कत नहीं आती।
बड़ी ही बेबाकी से हरीशचंद्र अग्रवाल जी, जो कि श्री ramleela कमेटी ऐशबाग के अध्यक्ष, उन्होंने भी बात रखी। आपको ये भी बता दें कि आप जिस समाज में आते हैं वो समाज द्वापर युद्ध में भगवान कृष्ण के लिए युद्ध कर रहा था। आपको बताएं, भगवान अग्रसेन के वंशज हैं आप और आपके नेतृत्व में निश्चित तौर पर लक्ष्मी से लेकर के सारी कृपा होंगी, क्योंकि आप स्वयं भगवान के वंशज हैं। जब द्वापर का युद्ध चल रहा था तो उस समय भगवान अग्रसेन ने पांडवों की तरफ से युद्ध किया था और तब पांडवों ने जाके उनसे विनम्र निवेदन किया था कि आप हमारी तरफ से युद्ध करिए, और शायद वो मित्र धर्म निभाया गया था, इसलिए वो युद्ध में गए थे। तो ऐसे महापुरुष के नेतृत्व में ऐशबाग श्री ramleela कमेटी लगातार सफलता के परचम लहरा रही है और मुझे लगता है कि ये सफ, ऐसी ही सफलता के नए नए कीर्तिमान गढ़ते रहेंगे। हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हरीशचंद्र अग्रवाल जी का।
मैं एक शब्द पे आपकी आपत्ति करूंगा, आपने महापुरुष शब्द इस्तेमाल किया। मैं राम का सेवक हूँ, मैं महापुरुष नहीं हूँ।
बड़े बड़ाई ना करे, बड़े ना बोले बोल, ये आपने उसी को चरितार्थ कर दिया है। और हमारे साथ जुड़े हैं हरीशचंद्र अग्रवाल जी, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Live UP news 24 आपका हार्दिक स्वागत करता है। धन्यवाद भाई साहब।